जी नाज़रीन, आज अभी हम स्टार्ट करने वाले हैं एक्सरसाइज वन पॉइंट थ्री है, इसका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो फर्स्ट पे हमने क्वेश्चन किए थे, पहले पहले जो क्वेश्चन किए हैं सेम एज it is उन्हीं पैटर्न पे इनको सॉल्व करना है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपने क्या करना है, फोर पॉइंट टू की पावर एक्स है और आपने टू की पावर वन और टू की पावर एक्स अलग अलग कर लेने, ठीक है। अगर आप ये करो कि आपके पास x dot x क्या होता है, x का स्क्वायर होता है, ठीक है। इसकी भी पावर वन है, इसकी भी पावर वन है, ठीक है। तो पावर ऐड हो जाती है, ठीक है। वन प्लस वन क्या हो जाता है, x की पावर टू। अगर ये x की पावर टू है तो क्या इसको हम अलग अलग वन वन नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसको आप अलग अलग कर सकते हो। It's mean कि इसको भी आप टू की पावर x को अलग और टू की पावर वन को अलग कर सकते हो, ठीक है। माइनस नाइन है, ये टू की power x plus one is equal to zero है, ठीक है। टू की पावर वन क्या होता है, टू ही होता है। फोर को टू से मल्टीप्लाई क्या जाए, एट डॉट टू की पावर टू एक्स है, माइनस नाइन डॉट टू की पावर एक्स है, टू की पावर एक्स है प्लस का one is equal to zero है, ठीक है। ये एक्स है, मीन इसको डॉट का मतलब ज़रब हो रहे हैं, ठीक है। अब पॉइंट नहीं है, ये ज़रब हो रहे हैं, ठीक है। अब आपने लेट करना है y is equal to two की power x, y is equal to two की पावर x आपने लेट करना है, ठीक है। तो अगर मैं इसका y का स्क्वायर ले लूँ तो इस साइड पे भी ऊपर स्क्वायर ही लेना, क्योंकि दोनों के ऊपर मैंने पावर में टू टू लगा दिया, ठीक है। अब जहाँ पे आपके पास टू की पावर टू एक्स आ रहा है वहाँ क्या पुट करना है आपने, वाई स्क्वायर, और जहाँ पे टू की पावर एक्स है वहाँ क्या पुट करना है, वाई पुट करना है। क्या देगा, इस टू की पावर टू एक्स की जगह आपने क्या पुट कर देना है, वाई स्क्वायर, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, माइनस नाइन है, ठीक है। टू की पावर एक्स है जहाँ पे वहाँ क्या पुट करना है, वाई पुट कर देना है, ठीक है। अच्छा, तो आगे नेक्स्ट प्लस वन है, ठीक है, is equal to zero, ठीक है। अब आपने इसके पेयर बनाने हैं, क्या बनेगा आपके पास, आठ वाई का स्क्वायर प्लस वन है, ठीक है, pair is equal to zero, nine के पेयर बनाएंगे ना सेंटर वाले के, ठीक है। अब आपके पास क्या है, वाई स्क्वायर के साथ आठ है मल्टीप्लाई बाय, और सिंपल क्या आपके पास वन है, इनको मल्टीप्लाई करो क्या हो जाए, आठ आता है, ठीक है। ऐसे दो पेयर बनाने जिनको ज़रब देने से क्या है आठ जमा माइनस करें तो नाइन आ जाए, तो आपके पास एट प्लस वन वो भी तो नाइन होता है ना। अगर माइनस एट माइनस नाइन हो जाए, माइनस एट माइनस वन होगा तो वो क्या होगा, माइनस नाइन हो जाएगा, ठीक है। और एट को वन से मल्टीप्लाई वो क्या हो जाएगा, एट ही हो जाएगा, ठीक है। मीन कि इसके दो पेयर कौन से बनेंगे, एट वाई माइनस का y, minus eight y minus y minus nine, eight one ज़ा एट हो जाएगा, ठीक है। अब इन दोनों में कॉमन जो आ रहा है वो और इन दोनों में कॉमन जो आ रहा है आपने कॉमन ले लेना है, ठीक है। इसमें से एट वाई कॉमन आ रहा है, पीछे क्या बचेगा आपके पास, एट और वाई निकला, वाई बचेगा, ठीक है। और ये माइनस एट वाई कॉमन आ गया, पीछे क्या बच गया, वन आ गया, ठीक है। ये यहाँ पे दोनों ही कॉमन, एट वाई कॉमन आ गया, पीछे क्या बचेगा, वन, ठीक है। और यहाँ पे इनमें से माइनस वन कॉमन आ रहा है, जहाँ से कोई कॉमन नहीं आया वहाँ वन कॉमन आएगा, ठीक है। और आपके पास क्या है, माइनस निकल गया तो वाई बच गया, यहाँ पे एक माइनस रह गया, वन आ जाएगा, is equal to zero, ठीक है। वन में से वन कॉमन लो तो वो वन नहीं होता है। अब आपने इन ब्रैकेट वालों को इकट्ठा कर लेना और ये ब्रैकेट के बाहर वालों को आपने इकट्ठा कर लेना है, ठीक है। इसको मैं मिटा देता हूँ। अच्छा, तो आपने क्या करना है, y minus one, eight y minus one, ठीक है, इनको मैंने अलग अलग कर लिया, ठीक है। देखिए ये ब्रैकेट वाले अलग और ये बाहर वाले, देखिए इसका मतलब ये y minus one इनमें से कॉमन आ जाता है, ठीक है। अब ये दोनों जीरो के इक्वल है, इनको आपने अलग अलग जीरो के इक्वल रख लेना है, ठीक है, is equal to zero और eight y minus one is equal to zero, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, y is equal to one उधर जाके प्लस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से भी आपके पास y one उधर जाके प्लस हो जाएगा, ठीक है। ये y निकालना है तो y के साथ एट ज़रब हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। अब आपने x निकालना था, y की वैल्यू हमने क्या लेट की थी, टू की पावर x, यही लेट की थी टू की पावर x, ठीक है। इसकी जगह हम क्या पुट कर देंगे, टू की power x is equal to one है, यहाँ पे टू की power x is equal to one by eight है, ठीक है। अब यहाँ पे हमने टू, ठीक है, अब यहाँ पे अगर ये करें ना टू की पावर x है तो इधर टू की पावर जो मर्जी, मुझे नीचे टू बनाना है, आप टू टू कट के वो ऊपर जो भी वो इसकी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमने क्या बनाना है, टू बनाना है। अगर मैं ऐसा करूँ, ये टू की पावर x है, ये देखो टू की पावर ज़ीरो, टू की पावर ज़ीरो आपके पास वन ही आता है, टू की पावर ज़ीरो तो वो क्या होता है, वन आता है, ठीक है। टू की भैया अगर ज़ीरो जिसकी भी पावर हो ना, आपका लाख करोड़ जितने भी है ना, उनकी पावर अगर ज़ीरो है it's mean तो वो वन के इक्वल है, ठीक है। जिसकी भी पावर ज़ीरो है वो क्या आएगा, वन के इक्वल है, ठीक है। तो इसका मतलब आपके पास टू की पावर भी ज़ीरो क्या आएगा, वन। ये टू टू नीचे नीचे से कट गया, x is equal to zero आपका एक ही आंसर आ गया, ठीक है। यहाँ आप ये करेंगे टू के पावर एक्स है, ठीक है, ये टू एट की डिवीजन करेंगे, ठीक है। एट के डिवीजन क्या आएगा आपके पास, टू पे डिवाइड हो रहा है, फोर टू ज़ा एट, टू पे डिवाइड हो रहा है, टू टू ज़ा फोर, टू पे डिवाइड हो रहा है वन, ठीक है। ये थ्री टू बनेंगे, देखिए हम टू की पावर थ्री लिख सकते हैं इसको, ठीक है। कितने two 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 three time बनेगा, देखिए टू के बाद थ्री का मतलब थ्री टाइम टू का मतलब टू की पावर थ्री आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, टू की पावर एक्स है, ये टू के बाद थ्री नीचे माइनस प्लस में है, ऊपर जब जाएगा तो टू की पा, वो पावर इसकी क्या हो जाएगी, माइनस में हो जाएगी, पावर इसकी क्या हो जाएगी, माइनस में, ठीक है। टू टू कट गया तो x is equal to minus three इसका एक ही आंसर।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके पास क्या दे रहा है, थ्री की power two x plus two is equal to twelve dot three की पावर एक्स माइनस थ्री दे रहा है, ठीक है। आपने सबसे पहले क्या करना है, थ्री की power two x plus two, ये दोनों वैल्यू आपने उठा के इस साइड पे ले आनी, ये माइनस ट्वेल्व डॉट थ्री की पावर एक्स हो जाएगा, ये, ये दोनों की अलामतें इधर आके चेंज हो जाएंगी, मैं इधर माइनस है तो प्लस हो जाएगी, इधर प्लस है तो इधर आके माइनस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ भी लास्ट क्वेश्चन की तरह हमने क्या करना है, थ्री के बाद टू अलग, ये थ्री के बाद टू एक्स अलग और थ्री के बाद टू अलग, प्लस हो रही थी, इनको अलग अलग कर लेना है, ठीक है। ये क्या रहेगा, ट्वेल्व डॉट थ्री की पावर एक्स है plus three is equal to zero है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री के पावर टू एक्स है और थ्री की पावर टू क्या होता है, थ्री थ्री ज़ा नाइन हो जाएगा, ठीक है। थ्री की पावर टू मतलब थ्री को टू टाइम मल्टी दो दफ़ा मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। यहाँ पे आप माइनस ट्वेल्व डॉट थ्री की पावर एक्स है plus three is equal to zero है, ठीक है। ये नाइन साठ में ले आओ, क्या हो जाएगा, नाइन डॉट थ्री की पावर टू एक्स है माइनस ट्वेल्व डॉट थ्री की पावर एक्स है plus three is equal to zero है, ठीक है। अब आपने क्या करना है कि let y is equal to वो जो छोटी पावर में कि थ्री की पावर x आपने लेट कर लेना है, ठीक है। तो अगर मैं इसका स्क्वायर ले लूँ तो इधर थ्री के पावर टू, इधर भी तो स्क्वायर ही आएगा ना, मैं थ्री के पावर ऊपर टू, इसके भी ऊपर टू टू आ जाएगा, ठीक है। जहाँ पे आपको थ्री के पावर टू एक्स नजर आए वहाँ आपने वाई स्क्वायर पुट करना है, जहाँ थ्री की पावर एक्स नजर आए वहाँ वाई पुट करना है, ठीक है। अब यहाँ पे इनकी वैल्यू पुट करें, ये थ्री की पावर टू एक्स है, इसकी वैल्यू क्या है, वाई स्क्वायर है, क्या हो जाएगा, नाइन वाई का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। माइनस का ट्वेल्व है, ठीक है, और ये थ्री की पावर एक्स किसके इक्वल है, वाई के इक्वल है, ठीक है, ये वाई के इक्वल है, प्लस आगे नेक्स्ट आपके पास थ्री दे रहा है, तो आपने क्या करना है, three is equal to zero. अब इन या तो आप ऐसे ही सोल्व कर लो या आप इसको शॉर्ट फॉर्म में कर लो, मीन कि इसका थ्री कॉमन आ जाएगा, इनमें से थ्री कॉमन आ रहा है, कॉमन निकाल लेना आप, थ्री पे डिवाइड करो थ्री वाई का स्क्वायर आ जाएगा, माइनस ये फोर वाई हो जाएगा, प्लस का थ्री कॉमन लिया तो ये क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, is equal to zero आ जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, थ्री वाई का स्क्वायर है minus four y plus one is equal to zero, ये थ्री इधर आके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, जीरो के नीचे। इनके आपने पेयर बना लेने, थ्री वाई का स्क्वायर है, ठीक है, माइनस फोर के हमने पेयर बनाने, वन is equal to, ये जीरो को डिवाइड करो वो थ्री पर जीरो ही आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे इनके पेयर बनाने, वाई स्क्वायर के साथ थ्री है, सिंपल आपके पास वन है, सिंपल आपके पास वन है, ठीक है। ये क्या थ्री को वन से मल्टीप्लाई थ्री ही आ रहे हैं। ऐसे दो पेयर बनाने हैं, ऐसे दो जोड़े बनाने हैं जिनको ज़रब देने से तीन आए, जमा या माइनस करें, जमा या माइनस करें तो माइनस चार आए, क्या आए, माइनस चार, ठीक है। अगर मैं तीन के साथ वाई तीन के साथ भी माइनस और एक के साथ भी माइनस, माइनस तीन माइनस एक, माइनस चार हो जाएगा, तीन को एक से ज़रब दो क्या हो जाएगा, तीन आ जाएगा, ठीक है। ये दो आपके पास है पेयर बन जाएंगे, ठीक है। अच्छा, अब आपके पास क्या हो जाएगा, इन दोनों में कॉमन क्या आ जाएगा, थ्री वाई कॉमन आ जाएगा, ठीक है। क्या रह जाएगा आपका, थ्री और वाई कॉमन, वाई बच गया, minus three y common one बचेगा, ठीक है। इन दोनों में कॉमन माइनस वन आएगा, ठीक है। आपके पास माइनस निकला वाई बचेगा और ये माइनस एक निकला माइनस वन आ जाएगा is equal to zero, ठीक है। दो माइनस मिलके दोबारा इसको मल्टीप्लाई करके देख लो, यही बनेगा आपके पास, ठीक है। माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, इन जो आपके पास y minus one है ये कॉमन आ जाएगा इनमें से, ठीक है। बाकी जो ब्रैकेट के बाहर वाले इनको आपने इकट्ठा करके लिख लेना, इनके इनमें से ये जो बच जाएगा कॉमन लेने के बाद, ठीक है। इन दोनों को y के इक्वल आपने ज़ीरो के इक्वल अलग कर, y minus one is equal to zero और तीन y minus एक is equal to zero, ठीक है। अभी इनको मैं अलग अलग y के इक्वल, अब आपने y के इक्वल y की वैल्यू पहले इसको ले गया उधर, वन उधर जाके प्लस हो जाएगा, तीन y is equal to one उधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। अब आपने y की वैल्यू क्या थी वो हमने पुट करने थी, तीन की पावर x है, ठीक है। तो ये तीन की पावर x में यहाँ पे इस y की जगह तीन की पावर x put करूँगा, ठीक है। जहाँ पे आपके पास y नज़र आ रहा है वहाँ आपने तीन की पावर x put कर दी, ठीक है। ये भी क्या आ जाएगा, तीन की power x is equal to one, ठीक है। मैं कि y की वैल्यू क्या थी, तीन की पावर x थी, लेट की थी जो हमने, वो उसकी जगह मैंने तीन की पावर x put कर लिया। यहाँ पे क्या हो जाएगा, y निकालना है, तो ये तीन इधर क्या हो रहा है, ज़रा इधर आके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। अब आपने क्या करना है, इसकी जगह भी आपने तीन की पावर x put कर लेना है, ठीक है, एक बटे तीन है, ठीक है। अब ये तीन की पावर x, इस वन को मैं तीन की पावर ज़ीरो बना सकता, क्योंकि ज़ीरो जिसकी भी पावर होती है वो क्या होता है, वन। तीन तीन कट के x is equal to zero, एक ये आंसर आ गया, ठीक है। सेकंड क्या होगा, तीन की पावर x, इसकी पावर वन है, ये ऊपर जाके पावर क्या हो जाएगी, माइनस वन हो जाएगी, ठीक है। तीन तीन कट के x is equal to minus one आपका एक ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये दो आपके आंसर आ गए। अस्सलाम वालेकुम जी नाजरीन, अब हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन स्टार्ट करने जा रहे हैं। आपके पास क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में क्या दे रहा है, टू की पावर एक्स है plus sixty four dot two की power minus x minus twenty is equal to zero है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपने लेट कर लेना है टू की पावर एक्स को, आपने कहना है कि ये वाई के इक्वल है, टू की पावर एक्स वाई के इक्वल। अगर मैं इसको उल्टा दूँ, ये वन ओवर वाई, ये वन ओवर टू की पावर एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे one over y is equal to की पावर एक्स इधर प्लस है, तो अगर ऊपर ले जाऊँ तो माइनस टू, मैं कि एक्स ऊपर क्या हो जाएगा माइनस वन, ठीक है। टू की पावर प्लस है इधर नीचे, जब ये ऊपर चली जाएगी तो क्या हो जाएगी, माइनस में आ जाएगी, ठीक है। इसके अलावा चेंज कर देगी।
अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू की पावर एक्स जहाँ नजर आ रहा है वहाँ आपने y put करना है, ठीक है, प्लस है सिक्सटी फोर है, टू की पावर माइनस एक्स किसके इक्वल है, वन ओवर वाई के इक्वल है, ठीक है, minus twenty is equal to zero है, ठीक है। अब आपने क्या करना है, y multiply by y, y से इसको क्या करना है, मल्टीप्लाई कर देना है, क्या हो जाएगा y dot y plus y dot sixty four y sixty four one over y, ठीक है। तो ये इस y को आपने क्या करना है, सबसे मल्टीप्लाई करवा देना है, ये डॉट भी मल्टीप्लाई कोई कहता है, ठीक है। माइनस ट्वेंटी के साथ भी क्या आ जाएगा, y आ जाएगा, ठीक है। ये y y तो कट गया, क्या होगा y y क्या आ जाएगा आपके पास, y का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। y dot y क्या होता है, y का स्क्वायर, ये माइनस ट्वेंटी वाई आप इस साइड पे कर लो और सिक्सटी फोर आप इधर कर लो, ठीक है। ये इस सिक्सटी फोर बच गया था, सिक्सटी फोर को इधर कर दिया, माइनस ट्वेंटी वाई को मैंने थोड़ा इधर कर दिया। अभी इसके पेयर बनाने हैं, पेयर क्या बनेंगे, पेयर का मैंने आपको मेथड बताया हुआ है, ठीक है। क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर के वाई स्क्वायर के साथ वन है, वन को मल्टीप्लाई कराओ सिंपल से सिक्सटी फोर आ जाएगा। ट्वेंटी के ऐसे दो पेयर बनाने जिनको मल्टीप्लाई करने ज़रब देने से सिक्सटी फोर है, प्लस माइनस करें तो आपके पास माइनस का ट्वेंटी ही आ जाए, ठीक है। वो क्या बनेंगे, minus sixteen y minus four y, ठीक है। इनको आप मल्टीप्लाई, सिक्सटीन को फोर से मल्टीप्लाई करो तो सिक्सटी फोर बनेगा, सोलह को चार से ज़रब दो चौंसठ, लेकिन इनको प्लस या मैं तो माइनस सोलह माइनस चार क्या हो जाएगा, माइनस का बीस हो जाएगा, ठीक है। इसमें से कॉमन क्या आएगा, y, तो क्या बचेगा, y minus सोलह बचेगा, ठीक है। इनमें से माइनस का चार कॉमन, ठीक है, ये माइनस चार निकला तो y इस प्लस माइनस ये माइनस हो जाएगा, ठीक है, माइनस कॉमन लिया तो ये माइनस रह जाएगा। सिक्सटी फोर का आप फोर पे डिवाइड करो क्या आ जाएगा, सिक्सटीन रह जाएगा, is equal to zero है, ठीक है। अब इन दोनों को इकट्ठा कर लो, y minus सोलह और y minus चार is equal to zero, ठीक है। y minus सोलह is equal to zero में कि इनको आप y zero के इक्वल अलग अलग दोनों को कर लो, ठीक है। y is equal to क्या आ जाएगा, सोलह इधर आके जमा, y is equal to चार उधर आके क्या हो जाएगा, जमा हो जाएगा, ठीक है। अब आपने y की वैल्यू क्या लेट की थी, टू की पावर x, यही लेट की थी, मैं इस y की जगह मैं क्या पुट कर दूंगा, टू की पावर x है, ठीक है। अब ये जो सिक्सटीन है इधर भी टू की पावर x है, ठीक है। अब ये सिक्सटीन के आप डिवीजन कर लो, सिक्सटीन के मैं अगर डिवीजन करूँ क्या आएगा, टू पे divide eight eight six eight two the sixteen, फिर टू पे फोर टू the eight, फिर टू पे टू टू the four, फिर टू पे वन, ठीक है। ये क्या आ जाएगा, आठ को दो से, ये आपके पास क्या आ जाएगा, दो दो दो, कितने चार दो आ जाएंगे। मैं कि दो की पावर चार इसको मैं बना सकता हूँ, टू की पावर फोर, ठीक है। तो नीचे नीचे टू टू कट के एक्स is equal to क्या आ जाएगा, फोर, ठीक है। अब यहाँ पे भी फोर है, टू का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, टू के ऊपर पावर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। ये टू टू कट गया, आपके पास x is equal to two आ जाएगा, ये आपके दो आंसर आ, ठीक है।
आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इसका क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, एक्सरसाइज आपके पास वन पॉइंट थ्री है। इसको सॉल्व करते हैं। आपके पास सॉल्व the following in equations को आपने इनको क्वेश्चंस बना के इनको क्या करना है, सॉल्व करना है, ठीक है। अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, आपने क्या करना है, दो पेयर बना लेने और दो पेयर को आपने मल्टी पेयर कैसे मिले, जैसे आपके x plus one x plus ये ये दो पेयर है, ठीक है, ये दो, इनको आपने मल्टी, अब पेयर कैसे बनाने हैं पहले आपने ये सोचना है, ठीक है। आपके पास प्लस का वन है, अगर प्लस का वन माइनस फाइव, ये वाले दो पेयर चेक करो, ये वाला और ये वाला, क्या बनेगा आपके पास माइनस फोर बन रहा है, ठीक है। और इनके एंड वाला देखो, ये प्लस का थ्री है और ये क्या माइनस का सेवन है। आपने लास्ट वाले देखते हैं चूज करने के लिए पेयर, ठीक है, प्लस का थ्री माइनस सेवन और ये भी क्या बनेगा माइनस का फोर। देखिए इनके एंड वाले आपको प्लस करो ना तो आपके पास क्या आ जाएगा, सेम आ रहे हैं। It's mean कि आपने ये वाला पेयर ये वाला इसके साथ बना लेना है और इसको आपने इसके साथ रख लेना है। क्या बन जाएगा, एक्स प्लस वन है और एक्स माइनस फाइव है, ठीक है। ये क्या आ जाएगा, एक्स प्लस थ्री के साथ क्या आ जाएगा, x minus seven is equal to one ninety two है, ठीक है। अब देखिए इनको तो आपने पेयर बना लिया, अब इनको ये दो दो पेयर बन गए, इन दोनों को आपने क्या करना है, मल्टीप्लाई करवा देना है, ठीक है। इस x को लेना है इससे, फिर इसी x को आपने इससे मल्टीप्लाई, फिर इस वन को लेके इससे, फिर इसी वन को माइनस फाइव से मल्टीप्लाई, ठीक है। x x क्या हो जाएगा, x का स्क्वायर, x को माइनस पाँच से ज़रब दो क्या माइनस पाँच एक्स हो जाएगा, एक को x से ज़रब दो तो x आ जाएगा, प्लस माइनस माइनस पाँच को एक से ज़रब दो तो पाँच हो जाएगा आपके पास, ठीक है। एक आपके पास जो है ये एक इक्वेशन बन गई, ठीक है। अब इनको आपने इन दोनों को भी आपस में मल्टीप्लाई करना है, x को x से मल्टीप्लाई किया तो क्या हो जाएगा, x का स्क्वायर, x को माइनस सात से किया तो माइनस सात एक्स, ठीक है, जमा तीन को x से किया तो क्या हो जाएगा तीन एक्स, ठीक है, प्लस तीन माइनस सात, प्लस माइनस माइनस सात को तीन से ज़रब दो क्या हो जाएगा ट्वेंटी वन हो जाएगा, मीन के इक्कीस आ जाएगा, ठीक है, is equal to one ninety two है। अब इनको आपने प्लस माइनस करना, क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स जमा एक एक्स, माइनस पाँच जमा एक क्या माइनस चार एक्स हो जाएगा, माइनस पाँच आगे वैसे का वैसे, ठीक है। इनको भी आपने क्या करना है सेम एज it, इनको प्लस माइनस सात एक्स जमा तीन माइनस का चार एक्स हो जाएगा, माइनस का इक्कीस वैसे का वैसे is equal to one ninety two है, ठीक है। अच्छा, तो इनमें से आप गौर करो तो आपके पास एक जैसा कौन सा नज़र आ रहा है, मीन के दोनों में जो कॉमन हो, कॉमन मीन के जो दोनों में एक जैसा हो।
आपके पास क्या है, x square minus four x और x square minus four x दोनों में एक जैसा, तो आपने इसको लेट कर लेना है कि y is equal to x square minus four x, ठीक है। ये आप वैसे भी इसको मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर सकते हो, लेकिन वो थोड़ा सा टफ हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए आपको ये लेट करोगे तो आपके सॉल्व करना आसान हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, x square minus four x को मैंने y के इक्वल लेट कर लिया, इसकी जगह क्या आ जाएगा y next के माइनस फाइव है, ठीक है। नेक्स्ट आगे क्या है आपके एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स की जगह आपने क्या पुट करना है, y आगे क्या माइनस का इक्कीस है is equal one ninety two है, ठीक है। अब आपने इनको मल्टीप्लाई कर देना, y को y से किया तो क्या आ जाएगा वाई स्क्वायर, इसी y को आपने माइनस इक्कीस वाई हो जाएगा, ठीक है। माइनस पाँच को y से किया तो माइनस पाँच वाई हो जाएगा, ठीक है। माइनस पाँच माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो इक्कीस को पाँच से किया तो एक सौ पाँच हो जाएगा, ठीक है। ये जो वन नाइन्टी टू इधर प्लस हो रहा है, इधर आके क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा, वन नाइन्टी टू इधर आके क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा, ठीक है। Is equal to क्या बच जाएगा आपके पास जीरो बच जाएगा, ठीक है। अब इनको सॉल्व करो तो क्या बनेगा, वाई स्क्वायर है माइनस माइनस इक्कीस माइनस पाँच वाई माइनस का क्या बनेगा छब्बीस वाई बन जाएगा, ठीक है। अलामतें दोनों एक जैसी हों, मीन्स अलामतें माइनस माइनस दोनों एक जैसी अलामतें, तो इन दोनों को प्लस कर देते तो अलामत कौन सी लगाते हैं, बड़ी वैल्यू वाली, ठीक है। अच्छा, तो आपके पास वन नाइन्टी टू में से आपने एक सौ पाँच माइनस करने तो क्या बनेगा, क्योंकि अलामतें मुख्तलिफ हैं, बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू माइनस करेंगे तो क्या बनेगा माइनस एटी सेवन बन जाएगा, ठीक है, is equal to zero में क्या अलामत हमेशा बड़ी वैल्यू वाली लगानी है, ठीक है। अब इसके पेयर बनाने आपने छब्बीस वाई के आपने पेयर बनाए, पेयर कैसे बनेंगे आपके पास, ये वन नाइन्टी टू है। अच्छा, तो क्या हो जाएगा आपके पास वाई स्क्वायर के साथ क्या वन है और एंड सिंपल कौन सा है आपके पास एटी सेवन है, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई करा तो क्या आ जाता है एटी सेवन ही आ जाता है। माइनस ट्वेंटी सिक्स के ऐसे दो पेयर बनाने जिनको मल्टीप्लाई करने से तो एटी सेवन है, लेकिन प्लस माइनस करें तो माइनस ट्वेंटी सिक्स है, ठीक है। तो वो क्या पेयर बनेंगे आपके पास, वाई स्क्वायर माइनस का ट्वेंटी नाइन वाई, ठीक है, और प्लस का three y minus eighty seven is equal to zero है, ठीक है। मैं अगर मैं ये करूँ कि माइनस का उनतीस वाई प्लस तीन वाई माइनस उनतीस प्लस तीन माइनस का छब्बीस बन जाएगा, उनतीस को तीन से ज़रब दो क्या बनेगा एटी सेवन बन जाएगा, क्या बन जाएगा एटी सेवन, ठीक है।
इन दोनों में कॉमन क्या आएगा आपके पास, y common आ जाएगा तो y minus twenty nine बचेगा, ठीक है। इन दोनों में कॉमन क्या आएगा तीन, तो तीन निकल गया y, इसको तीन पे तकसीम करो तो उनतीस बचेगा is equal to zero, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, इन आपके पास ब्रैकेट वालों का आपने कॉमन ले लेना है, ठीक है, मीन के इकट्ठा कर लेना और ब्रैकेट के बाहर वालों को आपने y जमा तीन है इनको इकट्ठा is equal to zero, ठीक है। तो इन दोनों को y के जीरो के इक्वल आप अलग अलग कर दो, y minus twenty nine is equal to zero, y जमा तीन is equal to zero आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, अब y की वैल्यू जो हमने लेट की थी एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स, एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स, ये y की जगह पे आपने वैल्यू पुट कर देनी, क्या हो जाएगा आपके पास एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स है माइनस का उनतीस है is equal to zero है, ठीक है। मीन क्या आपके पास y की जगह मैंने क्या पुट कर दिया एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स जो हमने लेट किया था, ठीक है। इस y की जगह पे आप ऐसे ही करोगे एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स पुट कर दो जमा का तीन is equal to zero, ठीक है। इस पे तो इसके तो पेयर बनेंगे नहीं, तो इनको हम क्वाड्रेटिक फार्मूले से सॉल्व कर लेते हैं, इसके पेयर शायद बन जाएंगे, इनको हम पेयर बना के हम सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। अब इसके पेयर कैसे बनेंगे, एक्स स्क्वायर के साथ वन है और सिंपल क्या है तीन है, एक को तीन से ज़रब दो तीन ही, ऐसे दो पेयर बनाने हैं जिनको जमा माइनस करें तो ये वाला आए, मैंने चार आए माइनस चार आए, लेकिन ज़रब दे तो क्या है आपके पास है तीन आए, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपके पास एक्स स्क्वायर माइनस का तीन एक्स और माइनस का x जमा तीन is equal to zero, ठीक है। माइनस तीन माइनस एक क्या हो जाएगा माइनस चार, तीन को एक से ज़रब दो क्या हो जाएगा तीन, ये दो पेयर बन जाएंगे, ठीक है। अब इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है x, तो x minus तीन बचेगा, ठीक है, और इन दोनों में कॉमन माइनस एक आ रहा है तो x minus तीन बचेगा is equal to zero, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, इनको ब्रैकेट वालों का आपने इकट्ठा कर लेना, x minus तीन और x minus एक को आपस में कर, दोनों का आप x minus तीन is equal to zero, ठीक है, और x minus एक is equal to zero, दोनों को आप अलग अलग ज़ीरो के को रख लो, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, x की वैल्यू निकालनी तो तीन इधर आके प्लस हो जाएगा, ठीक है, यहाँ भी x की वैल्यू निकाली वन उधर जाके क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं, यहाँ पे आपके पास क्या है, a की वैल्यू क्या आएगी, जो एक्स स्क्वायर के साथ वन है वो a की वैल्यू, b की वैल्यू आपके पास कौन सी आएगी जो x के साथ माइनस चार है, ठीक है, और c की वैल्यू क्या आएगी जो सिंपल है माइनस का ट्वेंटी नाइन, ठीक है, c की वैल्यू क्या आ जाएगी माइनस का ट्वेंटी नाइन, ठीक है। अब इनको सॉल्व करते मैं यहाँ इसको मिटा के सॉल्व करता हूँ, तो क्या आ जाएगा, यहाँ पे हम क्वाड्रेटिक फार्मूला लगा के इसको सॉल्व करेंगे। जैसे भी अगर कोई इक्वेशन ना सॉल्व हो रही, कोई भी इक्वेशन ना सॉल्व हो रही हो तो उसको आप क्वाड्रेटिक फार्मूले से सॉल्व कर दो तो वो आपके पास आंसर ठीक आएगा, ठीक है। तो कोई भी अगर शर्त ना दी हो कि इसको पेयरिंग आप इसको क्वाड्रेटिक फार्मूले से के अलावा कोई दिया हो या कंप्लीटिंग स्क्वायर दिया हो या फैक्टराइजेशन दिया हो तो फिर उसी से करना पड़ेगा। अगर आपके पास कोई भी ना ऊपर कंडीशन दी गई आप इसको क्वाड्रेटिक फार्मूला भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ए की वैल्यू क्या आई थी वन, बी की वैल्यू क्या आई थी माइनस फोर और सी की वैल्यू क्या आई थी माइनस का ट्वेंटी नाइन है। तो क्वाड्रेटिक फार्मूला क्या था, minus b plus minus b square minus four a c, ठीक है, ओवर में क्या आ जाएगा टू ए। ये आपके पास क्या है क्वाड्रेटिक फार्मूला। माइनस बी की वैल्यू क्या है माइनस चार है, ब्रैकेट में लिख लेनी क्योंकि इसके साथ भी क्या है माइनस है, ये माइनस तो वैल्यू फार्मूले वाला है, ठीक है। बी स्क्वायर माइनस फोर के ऊपर क्या स्क्वायर माइनस फोर, ए की वैल्यू आपके पास क्या है वन है और सी की वैल्यू क्या माइनस का ट्वेंटी नाइन है, ठीक है। तो ये अंडर रूट में आ जाएगा, ठीक है, ओवर में क्या टू ए की वैल्यू क्या है आपके पास वन है, ठीक है। ये क्या हो जाएगा अब माइनस माइनस प्लस फोर हो जाएगा, प्लस माइनस फोर का माइनस का स्क्वायर माइनस की वजह स्क्वायर की वजह से माइनस प्लस हो जाएगा और फोर का स्क्वायर क्या हो जाएगा सिक्सटीन माइनस माइनस प्लस, आप ट्वेंटी नाइन को फोर से मल्टीप्लाई करवा दो तो क्या हो जाएगा फोर नाइन थर्टी सिक्स का six three carry four two the eight और थ्री आपके पास क्या आ जाएगा अलेवन आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपके पास क्या आ जाएगा नीचे क्या है टू आ जाएगा। अब आपने क्या करना है four plus minus one sixteen को आप सिक्सटीन में ऐड करते हो तो आपका वन थर्टी टू आ जाएगा, ठीक है। नीचे क्या आपके पास है टू है, ठीक है। अब आप वन थर्टी टू जो आया है इसकी आपने क्या करनी है, इसको आपने सॉल्व कर देना है, ठीक है। आपके पास क्या आ जाएगा इसके डिवीजन कर ले, डिवीजन करके मीन के आपने इसका अंडर रूट ले लेना है, ठीक है। अगर हम ऐसा करें वन थर्टी टू है, इसमें इधर डिवीजन कर लेता हूँ, ये टू पे डिवाइड हो रहा है, ठीक है। क्या हो जाएगा टू सिक्स ट्वेल्व, दो को छः से दो बारह, एक कैरी इधर चला गया, हासिल इधर चला गया, बारह बन गया, दो छः बारह, ठीक है। फिर दो पे क्या आ जाएगा दो तीन छः दो तीन छः, जो तैंतीस है वो सिर्फ तैंतीस पे होता है, इसके अलावा किसी और पे नहीं होता, ठीक है। It's mean कि आपके पास क्या बनेगा चार प्लस माइनस ये दो ज़रब दो ज़रब थर्टी थ्री, ठीक है, two multiply by two two multiply by thirty three बनेगा, ठीक है। अच्छा तो ये क्या हो जाएगा आपके पास, ये टू टू क्या आ जाएगा टू का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको ऊपर ले जाता हूँ, ये टू टू क्या आ जाएगा टू का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। X is equal to four plus minus two का square multiply by thirty three है, ठीक है। नीचे क्या आपके पास टू है, ठीक है। तो स्क्वायर अंडर रूट कट के क्या आ जाएगा, मैं क्या टू के ऊपर स्क्वायर है टू बाहर आ जाएगा और थर्टी थ्री के ऊपर अंडर रूट वैसे क्या वैसे ही रह जाएगा, ठीक है। इनमें टू कॉमन आ रहा है तो टू कॉमन लिया तो फोर में टू निकला, टू बच गया, प्लस माइनस ये तो टू बाहर आ गया, ठीक है, अंडर रूट में थर्टी थ्री बच गया, ठीक है। नीचे क्या है टू है, टू टू कट के ये आपके पास क्या आ जाएगा two plus minus under root में थर्टी थ्री, ये आपके पास क्या आ जाएगा आंसर आ जाएगा, ठीक है।
अब हम इस क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को सॉल्व करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में क्या दे रहा है, x minus one, x minus two, x minus eight, x plus five plus three sixty is equal to zero दे रहे हैं, ठीक है। इसके भी आपने वैसे ही पेयर बनाने जैसे पहले वाले क्वेश्चन क्वेश्चन फिफ्टीन के बनाए थे। माइनस वन और माइनस टू क्या बनेगा, माइनस थ्री, माइनस एट और प्लस फाइव माइनस थ्री, ठीक है। मीन कि ये पहले ही पेयर बने हुए, आपने इन दोनों को मल्टीप्लाई करवा देना और इन दोनों को मल्टीप्लाई करवा देना, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई किया तो एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, एक्स को माइनस टू से मल्टीप्लाई ये माइनस टू एक्स हो जाएगा, माइनस वन को एक्स से मल्टीप्लाई किया तो माइनस एक्स हो जाएगा, minus minus plus two one ज़ा टू हो जाएगा, ठीक है। अब नीचे इस दोनों को मल्टीप्लाई किया, एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई किया तो क्या हो जाएगा, एक्स का स्क्वायर, एक्स को प्लस फाइव से किया तो प्लस फाइव एक्स, माइनस आठ को एक्स से मल्टीप्लाई किया तो माइनस आठ एक्स हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस आठ को पाँच से ज़रब दिया तो क्या हो जाएगा, चालीस हो जाएगा, प्लस का तीन सौ साठ है is equal to zero है, ठीक है। अब इनको सोल्व करो तो क्या बनेगा, एक्स के माइनस दो एक्स जमा एक एक्स, माइनस दो जमा एक क्या माइनस का तीन है, माइनस दो माइनस एक क्या बनेगा, माइनस का तीन, साथ में एक्स आ जाएगा जमा का दो, ये क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर है जमा पाँच एक्स माइनस आठ एक्स माइनस का तीन एक्स बनेगा, ठीक है, माइनस चालीस है जमा का तीन सौ साठ है is equal to zero है, ठीक है। अब क्या हो जाएगा, ये इनमें से भी देखो कॉमन कौन सा, एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स, एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स है, ठीक है। ये भी दोनों क्या है एक जैसे, इनको आपने लेट कर लेना है y के इक्वल, ठीक है। लेट किया हमने एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स को y के इक्वल लेट कर लिया, ठीक है। इसकी जगह y put करो तो क्या बन जाएगा, y जमा दो बन जाएगा, ठीक है। ये y आ जाएगा और जमा दो वैसे का वैसे, इसकी जगह भी y put करो माइनस ये इसको, ये क्या हो जाएगा चालीस, ठीक है, जमा का तीन सौ साठ है is equal to zero है, ठीक है। अब इनको इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, y y क्या हो जाएगा, y का स्क्वायर, y को माइनस चालीस से ज़रब दो चालीस वाई, ठीक है, जमा दो को y से ज़रब दो तो दो वाई आ जाएगा, दो को चालीस से ज़रब दो क्या हो जाएगा अस्सी हो जाएगा, ठीक है, जमा तीन सौ साठ is equal to zero है। अब क्या होगा, आपके पास वाई स्क्वायर है, y वाली y में प्लस माइनस होगी, माइनस चालीस वाई जमा दो वाई क्या बनेगा, माइनस का थर्टी एट वाई बन जाएगा, ठीक है, जमा का तीन सौ साठ है माइनस एक सौ अस्सी क्या बनेगा, दो सौ अस्सी बन जाएगा, ठीक है, क्या बनेगा दो सौ अस्सी, ठीक है। अब आपके पास क्या हो जाएगा, ये वाई स्क्वायर है, ठीक है, ये दो सौ अस्सी, इसके आपने पेयर बनाने हैं, ठीक है। पेयर कैसे बनेंगे आपके पास, वाई स्क्वायर के साथ वन है, ठीक है, सिंपल कौन सा दो सौ अस्सी है, इनको ज़रब दो तो वो क्या होता है दो सौ अस्सी ही आ जाता है, ठीक है। अब ऐसे दो पेयर बनाने जिनको जमा माइनस करें तो थर्टी एट आए, लेकिन ज़रब दें तो दो सौ अस्सी है, वो ऐसे दो पेयर बना पेयर बनाने हैं।
इनके हमने बनाने
पेयर कैसे बनेंगे आपके पास, वाई स्क्वायर जमा का दो सौ अस्सी है, ठीक है, is equal to zero है। वाई स्क्वायर के साथ क्या वन है और सिंपल क्या है दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी को वन से ज़रब दो दो सौ अस्सी है। ऐसे दो पेयर बनाने जिनको ज़रब देने से दो सौ अस्सी है, लेकिन जमा माइनस करें तो थर्टी एट आना चाहिए, ठीक है। तो वो पेयर कैसे, अगर मैं ऐसा करूँ आपके पास है माइनस का ट्वेंटी एट वाई माइनस का दस वाई, ठीक है, माइनस अट्ठाईस माइनस दस क्या हो जाएगा, माइनस का अड़तीस हो जाएगा, ठीक है, minus twenty eight minus ten क्या हो जाएगा, माइनस का थर्टी एट, ठीक है। और टेन को टू एटी से मल्टीप्लाई करो तो आप टेन को ट्वेंटी एट से मल्टीप्लाई करो तो आपके पास है टू एटी आ जाएगा, ठीक है। मीन इसके पेयर ऐसे बन गए, दोनों को ज़रब दो तो आपका दो सौ अस्सी बन जाएगा, लेकिन जमा माइनस दोनों को जमा या माइनस किया तो आपके पास है थर्टी एट आ रहा है, ठीक है। मीन माइनस का दोनों के साथ इसीलिए लगाया, दोनों को जमा करना है आपने, ठीक है। तो y इनमें कॉमन आ जाएगा तो y minus का y common आ गया, ठीक है, तो अट्ठाईस बच गया। इनमें से भी आपका माइनस का दस कॉमन आ जाएगा, ठीक है, तो माइनस दस निकला तो y बचेगा, माइनस निकला तो माइनस, इसको दस पे तकसीम करो तो क्या आ जाएगा अट्ठाईस बचेगा is equal to zero, ठीक है। अब इनको आपने क्या लेना है, इनमें से कॉमन जो आ रहा है वो आपने कॉमन अलग कर लेना, मैं कि जो ब्रैकेट वाले आपने अलग, ब्रैकेट के बाहर वाले आपने उनको अलहदा कर लेना, ठीक है। y minus twenty eight है, ठीक है, और ये क्या है y minus ten है, ठीक है, is equal to zero. इन दोनों को आपने y के इक्वल जीरो के इक्वल अलग अलग कर लेना, ठीक है, यानी कि y minus दस is equal to zero, ठीक है। अब y की वैल्यू जो हमने लेट की थी वो हम पुट करते हैं एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स, ठीक है, एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स हमने लेट कर, ये जो लेट की थी वो वैल्यू मैंने y की जगह पे पुट कर दी, इधर भी पुट करेंगे और इधर भी, ठीक है, क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस दस is equal to zero, ठीक है। मैं कि ये जो y की वैल्यू हमने लेट की थी एक्स के माइनस तीन एक्स, एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स वाई की जगह मैंने दोनों जगह पे पुट कर दी, ठीक है। अब इन दोनों के पेयर बनाएंगे, पेयर बना के इनको हमने क्या करना है, सॉल्व करना है, ठीक है। यहाँ पे मैं अपना रफ कर रहा हूँ। अच्छा, तो आपके पास क्या एक्स स्क्वायर के साथ क्या वन है, सिंपल क्या ट्वेंटी एट है, ठीक है, ट्वेंटी एट को वन से मल्टीप्लाई ट्वेंटी एट ही आएगा। दो ऐसे पेयर बनाने जिनको जमा या माइनस करें तो माइनस तीन ही आए, मैं कि ये वाला ही आए, इसको इसके पेयर बनाने हैं ना, लेकिन ज़रब देने से क्या है माइनस ट्वेंटी एट आना चाहिए, क्या आना चाहिए ट्वेंटी एट। क्या हो जाएगा अगर मैं ऐसा करूं कि आपके पास सेवन मल्टीप्लाई बाय फोर क्या आता है ट्वेंटी एट, सेवन में से फोर माइनस करो तो क्या आता है थ्री आता है, ठीक है। मैं इनको प्लस माइनस करो तो आपके पास थ्री आ रहा है, लेकिन मल्टीप्लाई करो तो आपके पास है ट्वेंटी एट आ रहा है, ठीक है। तो इसके पेयर क्या बन जाएंगे माइनस सात एक्स जमा का चार x minus twenty eight is equal to zero, ठीक है। मैं कि माइनस सात जमा चार, माइनस सात जमा चार क्या माइनस तीन हो जाएगा, ठीक है।
ये चार इधर भी लिख सकते हो, सात उधर भी लिख सकते हो आप, ठीक है। तो इनमें से x common आ जाएगा, क्या बचेगा, x minus सात बचेगा, ठीक है। इन दोनों में कॉमन क्या आएगा, चार कॉमन आएगा, चार निकला तो x minus, इसको चार पे तकसीम करो, फोर पे डिवाइड करो, आपके पास क्या बनेगा, सेवन बचेगा, is equal to zero, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपके पास, इनको अलग अलग कर लो, x minus seven और x plus four, ठीक है। मीन के इनमें से जो x minus seven था वो इनमें से कॉमन आ गया, ठीक है। वो इन दोनों में x minus seven common आया तो x बचा, x minus seven common आया तो फोर बच गया, ठीक है। इन दोनों का अलग अलग जीरो के इक्वल कर लो, x minus seven is equal to zero, x plus four is equal to zero, x is equal to seven उधर आके प्लस हो जाएगा, एक वैल्यू आपके पास ये आ गई, फोर उधर आके माइनस हो जाएगा, एक वैल्यू ये आ गई, ठीक है। अब इसके पेयर बना के इसको भी हमने सॉल्व करना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपके पास, अच्छा इसको सॉल्व करते हैं, क्या एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस दस है, ऐसे दो पेयर बनाने, एक्स स्क्वायर के साथ वन है, सिंपल क्या दस है, ठीक है। क्या रहेगा दस को एक तरफ दस, ऐसे दो पेयर बनाए जिनको ज़रब देने से दस है, जमा माइनस करें तो माइनस तीन आए, ठीक है। तो वो कौन से पेयर बने, अगर मैं फाइव मल्टीप्लाई बाय टू करूँ तो आपके पास टेन आता है, तो ये पाँच दो दस आता है, और पाँच में से दो निकालो तो वो तीन आ जाता है, ठीक है। इसका मतलब आपके पास क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस का पाँच एक्स जमा का दो एक्स माइनस दस is equal to zero आ जाएगा, ठीक है। अब इनमें से आपके पास क्या कॉमन क्या आएगा, एक्स, तो एक्स माइनस पाँच बचा, इन दोनों में कॉमन क्या आएगा, दो कॉमन आ जाएगा, तो पीछे क्या बचेगा, एक्स माइनस पाँच is equal to zero, ठीक है। हमेशा याद रखिए जो ब्रैकेट में आएंगे वो आप लोगों के एक जैसे आने चाहिए हमेशा, ठीक है। अच्छा, तो इनमें से x minus five common आ गया तो x जमा दो बच गया is equal to zero, ठीक है। मीन के आपके पास ये ब्रैकेट के बाहर वाला अलग और जो ब्रैकेट के अंदर है उनको एक दफ़ा अलग कर देना है, ठीक है। तो आपके पास क्या हो जाएगा, इन दोनों का अलग अलग जीरो के इक्वल रखो, x minus पाँच is equal to zero, x जमा दो is equal to zero आ जाएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, पाँच उधर आके जमा हो जाएगा, ठीक है, और ये दो उधर आके क्या हो जाएगा, माइनस दो हो जाएगा, ठीक है। ये चार आपके पास क्या आ गए, इसके आंसर आ गए।